दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप photo ko pdf file कैसे बनाइएगा। जी हाँ गाइज, अगर आपके पास एक फ़ोटो है या फिर आपके पास दस फ़ोटो है या फिर आपके पास एक सौ फ़ोटो है और उन सारे photo को आप एक pdf file बनाना चाहते हैं तो फिर आप ना इस वीडियो को बारीकी से और लास्ट तक देखते रहिए। तो अब चलेगा बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने मोबाइल के ना प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। प्ले स्टोर में आप आइएगा, सिंपली आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा तो आपको क्या सर्च करना है, इमेज टू pdf कन्वर्टर। अब दोस्तों इस इसमें सर्च कीजिए तो बहुत सारा एप्लीकेशन आएगा। तो आपको ये सारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना है, आपको एक एमबी का एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। जो आप देख सकते हैं एक एमबी का ये एप्लीकेशन है। इंस्टॉल करते ही दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में ओपन करना है। अब गाइस यहाँ पे आप नीचे में दो ऑप्शन देखिए, कैमरा का और यहाँ पे एल्बम का। तो अगर आप अपने फ़ोन के गैलरी से कोई फ़ोटो लेना चाहते हैं तो ठीक है, और अगर आप कैमरा से फ़ोटो खींचना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो हम अपने फ़ोन के गैलरी से इमेज ले लेते हैं। इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे। लाइक यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो हम फ़ोटो सेलेक्ट करें ऊपर में गिनती आ रहा है, जैसे कि सात फ़ोटो हो गया, आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। इस तरह से आप कैमरा से भी खींचा हुआ फ़ोटो ले सकते हो, कोई भी फ़ोटो ले सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे ये समझा रहा हूँ। देन फ़ोटो लेने के बाद आप कितना भी फ़ोटो लेने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट वाला ऑप्शन जिस पर आप क्लिक कीजिएगा, ये जो फ़ोटो है ना इंपोर्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इंपोर्टिंग होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, देख सकते हैं ये फोटो आ गया। अब दोस्तों अगर मान लेते हैं इसमें से कोई photo का आपको डिलीट करना है तो आप बड़ी आसानी से उस फोटो पर टाइप कीजिएगा तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आता है, तो आप यहाँ से इस फोटो को डिलीट भी कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे हम इस फोटो को डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर दिया। अब इसके बाद दोस्तों आप चाहते हैं कि नहीं ये फोटो नहीं यहाँ पे आना चाहिए, ये फोटो यहाँ पे, तो ये जो एरो देख रहे हैं इस एरो पे आप अगर आप क्लिक कीजिए तो इस फोटो को आप यहाँ पे उठा के रख सकते हैं, जहाँ मर्जी वहाँ पे आप रख सकते हैं। और यहाँ पे डन कर दीजिए, ये फोटो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा है कन्वर्ट टू pdf, आपको इस पर क्लिक करना है और इस pdf का नाम भी आप देख सक दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम लिख देते हैं ARVIND KI VANI और यहाँ पे जीरो लगा देते हैं, ठीक है, और सेव कर देते हैं। तो ये जो pdf है ना ये दोस्तों अब कन्वर्ट हो रहा है और मेरे फ़ोन में ना ये सेव हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए यहीं से दिखा सकता हूँ या हम अपने फ़ोन के गैलरी से भी दिखा सकते हैं। जैसे कि इसको हम डायरेक्ट ओपन करते हैं तो आप देखिए ये photo का pdf जो बना है ना वो इस तरह से बना है, ठीक है। अब इस pdf को आप कहीं भी शेयर भी कर सकते हैं। देन यहाँ पे अगर आप आइएगा तो गाइस यहाँ पे pdf अब आपको देखने के लिए माई फाइल पे वाले ऑप्शन पे जाइएगा, ये जस्ट नाउ यहाँ पे ये pdf बना है जिस पे आप क्लिक कीजिएगा, pdf वाले ऑप्शन पे जाइएगा, देन इस pdf file में ऑटोमेटिक ये खुल जाएगा। आप देख सकते हैं ये pdf file इस तरह से बन के तैयार हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने ही फ़ोन से घर बैठे ही एक फ़ोटो को या फिर दस photo का या फिर सौ photo का pdf file बना सकते हैं। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।